नमस्कार दोस्तों, मैं विजय कसाना DIGITAL FREE SHIKSHA के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के द्वारा जो ग्रुप डी का पोर्टल ओपन हुआ है, जिसमें प्रेफरेंस भरवाई जा रही है, उस प्रेफरेंस को लेकर आपको क्या करना है विस्तार से इस वीडियो में कुछ चर्चा करेंगे। और साथियों, आपको बता दें, फिलहाल सफ़र में है, इसलिए जो इम्पोर्टेंट वीडियो था तभी ये बनाया जा रहा है, आपके लिए ज़रूरी था क्योंकि प्रेफरेंस आपको आज और कल भरनी है। अब साथियों, इसमें मुख्य मुख्य बातें हम आपको बताएंगे और इससे रिलेटेड यानी कि बचे हुए डिपार्टमेंट से रिलेटेड जो भी बातें हैं जो इस वीडियो में नहीं बताई जाएगी वो आपको टेलीग्राम चैनल पर बताई जाएगी। यानी कि टेलीग्राम चैनल पर हम क्या बताने वाले हैं वो भी आपको बता दें कि कौन-कौन से डिपार्टमेंट का हेडक्वार्टर है, वो कहाँ-कहाँ रहने वाला है, ये टेलीग्राम पर आपको बताते रहेंगे दिन में, इसलिए आप टेलीग्राम ज्वाइन जरूर कर लें। फिलहाल सफ़र में है, इसलिए आपको मुख्य मुख्य बातें वीडियो के माध्यम से बताई जा रही हैं। सबसे पहली बात यह साथियों कि हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के द्वारा जो ये कॉमन कैडर है, इसमें कौन-कौन से डिपार्टमेंट है पहले तो ये देख लीजिए। ये देखिए साथियों, जो ज़्यादातर डिपार्टमेंट्स हैं वो कॉमन कैडर में रहने वाले हैं, जो हरियाणा सरकार के अंडर में रहेंगे, चाहे एडवोकेट जनरल हो यानी कि एजी, एग्रीकल्चर, एनिमल हस्बेंड्री, जो एनिमल अटेंडेंट की पोस्ट है साथियों वो तीन नंबर का जो डिपार्टमेंट है एनिमल हस्बेंड्री एंड डेयरिंग, इसमें मिलेगी। तो जो भी डिपार्टमेंट है, आर्ट एंड कल्चर, जो आयुष विभाग है, chief electrical inspector, chief secretary to government Haryana, DG police. इसके अलावा साथियों डीजी पुलिस में तो आप ना करें, लेकिन इसका ऑप्शन अभी नहीं दिया गया है। डिपार्टमेंट कौन सा चूज करना है ये ऑप्शन नहीं दिया गया है। ये जो सभी डिपार्टमेंट तिरसठ के तिरसठ डिपार्टमेंट हैं, यानी कि अगर इन डिपार्टमेंट्स में आप लगना चाहते हैं तब तो साथियों आपको कॉमन कैडर फर्स्ट प्रायोरिटी के ऊपर भरना होगा। जो ऊपर अगर आप ना भी भरते हो तो भी कॉमन कैडर पहले नंबर पर ही है, जिसमें हायर एजुकेशन भी आ गया, सेकेंडरी एजुकेशन भी आ गया। जो जो साथियों डिपार्टमेंट्स हैं सभी डिपार्टमेंट कॉमन कैडर में रखे गए हैं। तो ये डिपार्टमेंट कौन कौन से हैं, तिरसठ है। ये लिस्ट हमने टेलीग्राम पर पहले ही अपलोड कर दी है, आप जाकर देख सकते हैं। अब बात करें कि इन डिपार्टमेंट्स में अगर आप लगना चाहते हैं तो कॉमन कैडर जो साथियों देखिए फर्स्ट पहले नंबर पर दिया गया है कॉमन कैडर ग्रुप डी, इसमें ये सभी डिपार्टमेंट आ चुके हैं। उसके बाद बोर्ड और कॉरपोरेशन जो रहे हैं उनको लेकर साथियों विषय है, जैसे चार नंबर पर Haryana board of school education, यानी कि जो हरियाणा बोर्ड है ये भिवानी में है, तो भिवानी वाले कैंडिडेट इसको भर सकते हैं, इसमें प्रमोशन जल्दी होगा। अब प्रमोशन जल्दी होगा तो जो वहाँ के लोकल साथी हैं वो ही भरे तो उनको फायदा है। आप हैं महेंद्रगढ़ के या पंचकुला के या गुरुग्राम के या दूर के हैं, वो साथी भिवानी अप डाउन करने में साथियों आपको बहुत बड़ी समस्या होगी। तो ऐसे जो जो ये बोर्ड और कॉरपोरेशन है इनके हेडक्वार्टर हैं वो हर जगह उपलब्ध नहीं रहेंगे, इसलिए आपको बोर्ड कॉरपोरेशन वही साथी भरें जो अपने नज़दीक लग रहे हैं।
नज़दीक वाले तो साथियों भर सकते हैं, लेकिन अगर आपने भर दिया और आपसे बहुत दूर है, जैसे एचपीएससी है, अब एचपीएससी का मुख्यालय पंचकुला में ही है, यानी कि जब से आप लगोगे और जब तक आप रिटायरमेंट लोगे एचपीएससी में रहने वाले हो, लेकिन आपको पंचकुला ड्यूटी करनी पड़ेगी। अब अगर कोई महेंद्रगढ़ का कैंडिडेट है, नारनौल का है, या जो भी साथियों और डिस्ट्रिक्ट्स के भिवानी, दादरी जो भी हैं, इन डिस्ट्रिक्ट के कैंडिडेट अगर पंचकुला ड्यूटी करेंगे तो साथियों उनको कितनी समस्याओं का सामना करना पड़ेगा वो आप खुद समझ सकते हैं। अब कुरुक्षेत्र डेवलपमेंट बोर्ड है, इसका हेडक्वार्टर कुरुक्षेत्र में है, तो कुरुक्षेत्र के नज़दीक के लोग को तो वहाँ कर सकते हैं ड्यूटी, लेकिन दूर वालों को बड़ी समस्या आएगी, इसलिए ये बात आपको ध्यान रखनी होगी। बाकी बचे हुए डिपार्टमेंट्स के हेडक्वार्टर भी हम टेलीग्राम के ऊपर अपलोड कर देंगे, किस जो इसका बोर्ड या कॉरपोरेशन है इनके हेडक्वार्टर कहाँ हैं, डिपार्टमेंट नहीं साथियों, सॉरी, डिपार्टमेंट तो कॉमन कैडर में कर दिए गए हैं। अब इस कॉमन कैडर का साथियों जो सूचनाएं मिल रही हैं कि सीएस ऑफिस की तरफ से फाइनल रिजल्ट के बाद आपसे प्रेफरेंस मांगी जाएगी। पहले फाइनल रिजल्ट जारी होगा, उसके बाद कॉमन कैडर में जो जाएगा उसकी अलग प्रेफरेंस भरवाई जाएगी और फिर उनको पोस्ट दी जाएगी। यह है एचएसएससी का या हरियाणा सरकार का प्लान। अब ये बहुत फास्ट तरीके से होने वाला है, ये आपको पता भी होगा। लेकिन ज़्यादातर साथी जिनको बोर्ड और कॉरपोरेशन से ज़्यादा इच्छुक नहीं है और जो भविष्य में पढ़कर बड़ी जॉब, यानी कि साथियों देखो जो प्रमोशन पाना चाहता है वो तो बोर्ड कॉरपोरेशन में जा सकता है, क्योंकि सीधी सीधी बात यह है बोर्ड और कॉरपोरेशन के नियम खुद के होते हैं, हरियाणा सरकार के नियम इनके ऊपर लागू ज़्यादा नहीं होते। कॉमन कैडर में सारे हरियाणा सरकार के नियम लागू होंगे। यहाँ पर प्रमोशन कम है, लेकिन जो एचसीएस के और जो एग्जाम होते हैं डिपार्टमेंटली, वो एग्जाम देकर आप आगे बढ़ सकते हैं। अब इसके लिए आपको कॉमन कैडर चुनना होगा, और जो अगर आप अपने गांव के पास या अपने शहर के पास जो पढ़ना चाहते हैं तो वो भी कॉमन कैडर में ही मिलने वाली हैं। कॉमन कैडर की जॉब आपको हर जगह मिल सकती है, लेकिन बोर्ड और कॉरपोरेशन की जॉब आपको हर जगह नहीं मिलने वाली। तो ये ध्यान रखने वाली बात है। ज़्यादातर साथी एक नंबर के ऊपर कॉमन कैडर ही करें, मेरा यही सुझाव है। बाकी जिनके नज़दीक बोर्ड और कॉरपोरेशन है वो बोर्ड और कॉरपोरेशन कर सकते हैं। और साथियों इनके हेडक्वार्टर हम टेलीग्राम पर बता देंगे। ये थी ज़रूरी अपडेट। अब सभी साथी ये प्रेफरेंस आसानी से भर सकते हैं। साइट की प्रक्रिया भी सही तरीके से चल रही है, आप जाकर और अपना जो प्रेफरेंस भर दें, इसमें ज़्यादा कुछ सोचने वाली बात नहीं है। ऐसे और भर्तियों से रिलेटेड जानकारी के लिए चैनल के साथ बने रहें। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।